प्रभास की फिल्म कल की 2898 एदी को रिलीज होने में अब दो महीने से भी कम समय रह गया है, जहां 9 माई को ये फिल्म दुन्या भर के सिनेमा धरों में रिलीज होने वाली है, जहां इस पिक्चर में प्रभास के अलावा एक दर्जन से भी ज्यादा फिल्म इंडस्ट्री के ब कल कर आती रहती है, और अब खबर आ रही है कि इस फिल्म के OTT राइट्स खरीदने के लिए, मेकर्स और OTT के बीच की डील में बड़ा पैंच फंस्ता नजर आ रहा है, दरसल प्रभास की इस फिल्म का रिलीज से पहले और बात का बिजनिस धीमा होने के मूड में नहीं है, क्योंकि रिपोर्ट आ रही है कि नेटफ्लिक्स और प्राइम विडियो जैसे कई बड़े प्लाटफॉर्म ने कल की के मेकर्स को फिल्म के OTT राइट्स खरीदने के लिए बार-बार संपर कर रहे हैं, और उन्हें बहलाने फुसलाने में लगे हुए हैं, कहा जा रहा है कि वो मेकर्स को 150 से 170 करोड की डील दे रहे हैं, लेकिन मेकर्स इतने में अपने फिल्म के राइट्स बेचने को तयार ही नहीं हैं, क्योंकि रिपोर्ट में ये बताया जा रहा है कि मेकर्स ने OTT वालों को भारी डिसकाउंट देकर कम से कम 200 करोड रुपे की डील उनके सामने रखी हैं, और वो इससे कम में इसे बेचने को तयार नहीं हैं, यानि 30 से 50 करोड को लेकर OTT प्लाटफॉर्म और मेकर्स के बीच मामला फंस रहा हैं, वही इस फिल्म का बजट और इस फिल्म के लिए जनता में जो हाइप हैं, दोनों ही बहुत ज्यादा हैं, क्योंकि अगर एक नजर इस फिल्म के बजट पर डालें, तो रिपोर्ट्स की मानें, तो इस फिल्म का बजट लगभक 600 करोड रुपे बताया जा रहा हैं, जिस हिसाब से तो मेकर्स ने जो डील OTT वालों को सामने रखी हैं, वो बिल्कुल परफेक्ट दिख रही हैं, क्योंकि अब हर फि इस फिल्की के मेकर्स ने जो डील रखी हैं, वो तो बिल्कुल ही OTT वालों के लिए फाइदे का सौधा हैं, और जहां फिल्म जब सिनेमा धरों से हटकर OTT पर दस्तक देगी, तब इनको यह फिल्म भारी मुनाफ़ा कमा कर देगी, क्योंकि इस फिल्म के लिए जनता पाग जल हुए जा रही हैं, हालांकि अब फिल्म के राइट्स कितने में और किस प्लाटफॉर्म को बिकते हैं, ये देखना दिल्चस्प होगा, फिल्हाल ऐसा कहां जा रहा है कि इस फिल्म के लिए प्रभास लगभग 100 करोड की फीस वसूल रहे हैं, हालांकि अभी ऑफिसियली जानकारी सामने आना अभी बाकी हैं, बहरहाल इस फिल्म से प्रभास को काफी उम्मीदे हैं, क्योंकि बाहुबली 2 के बाद उनकी कोई भी फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई है, लेकिन अब देखना होगा कि आगे ये फिल्म क्या कुछ कमाल द दिखाती हैं, और क्या इस फिल्म से प्रभास एक बार फिर से बाहुबली अवतार में वापस लॉट पाते हैं या नहीं?